नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल राजस्थान ज्ञान में। तो दोस्तों आज है 4 मई और 4 मई के करंट अफेयर लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। तो दोस्तों मुश्किल से मुझे 5 क्वेश्चन मिले हैं। मुझे लग रहा है मैंने गलत टाइम पे करंट अफेयर स्टार्ट कर दिए। क्या करूँ, पेपर में इतना मतलब तीन तीन पेपर पढ़ती हूँ, उस उनमें भी मतलब इतना ढूंढने के बाद में कोई न्यूज़ ही नहीं मिलती जो मैं मतलब अच्छी लगे डिस्कस करें, एग्ज़ाम के लिए अवेलेबल हो। वही कोरोना, वही सब कुछ और नेगेटिविटी और हावी हो जाती है उनको पढ़ के। मैं तो इंटरव्यू के बाद में पेपर पढ़ और नहीं रही थी, बट अब मुझे वा-, फिर से पढ़ना पड़ रहा है और इतनी मतलब अजीब और गरीब न्यूज़ होती है। तो मैं तो आप लोगों से तो यही कहूँगी कि आप थोड़ा दूर ही रहें मीडिया से, न्यूज़ चैनल से, थोड़े पेपर भी सरसरी दृष्टि से ही पढ़े, मत पढ़िएगा बहुत ज़्यादा ऐसी वैसी खबरें बहुत ज़्यादा सुन के घबराहट भी होती है, डर और लगने लगता है ना, हल्की सी जुकाम फीवर होती है तो ही। और अपने घर वालों का, खुद का ध्यान रखिए और प्लीज़ प्लीज़ घर में ही रहें, सेफ़ रहें, क्योंकि घर से ज़्यादा सेफ़ अब हमारे लिए कोई भी नहीं है। अगर ज़िंदा रहे, ज़िंदगी रही तो आगे बहुत टाइम मिलेगा घूमने फिरने के लिए, दोस्तों के लिए, शादी करने के लिए, सब कुछ के लिए। बट अभी तो बहुत बुरा टाइम चल रहा है, तो please stay home, stay safe. और हाँ, न्यूज़ शुरू करने से पहले 2 मिनट, आ, जो कल मैंने वीडियो डाला था न्यूज़ चैनल, आ, क्या सॉरी मेरे चैनल का नाम बदला जाए क्या, तो आप इतने सारे लोगों ने तो देखा है और इतने सारे लोगों ने कमेंट किया। मुझे तो सच में उम्मीद नहीं थी कि आप इतना अच्छा रेस्पॉन्स करोगे, इतने अच्छे अच्छे नाम सजेस्ट किए हैं आप लोगों ने, तो तहे दिल से थैंक यू सो मच। सच में मुझे मतलब सच में उम्मीद नहीं थी कि इतने सारे लोग इंटरेस्ट लेंगे, लेकिन आप लोगों का प्यार देख के लग रहा है कि सच में लोग पसंद कर रहे हैं। तो थैंक यू दोस्तों। जल्द ही उनमें से एक नाम जो आप लोगों ने सजेस्ट किए हैं उन्हीं में से एक नाम लिया जाएगा और उन्हीं में से एक नाम लेके, अ, चैनल को आगे बढ़ाया जाएगा। 1000 सब्सक्राइबर अभी होने में 50-60 बाकी हैं, तो वो होंगे, क्योंकि अब से तो वैसे भी स्लो हो रहा है सब कुछ, तो लोग बहुत कम पढ़ रहे हैं, कुछ ही बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं। पहले बहुत अच्छे से चल रहा था सब कुछ, लेकिन स-, मुझे पता है कि बहुत लोगों के घर में तो माहौल ऐसा हो रहा है, आसपास रिश्तेदार सबके कुछ ना कुछ हानि, मतलब बोल सकते हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है, तो मतलब नहीं है कुछ, लेकिन जिन लोगों के सब कुछ ठीक है अभी तक, अ, मतलब, और दुआ करती हूँ कि सब ठीक ही हो। प्लीज़ अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए, माहौल तो ऐसे ही आते जाते रहेंगे, टाइम निकल जाएगा, लेकिन अगर हमने हमारी कंटिन्यूटी कुछ भी हो जाए दोस्तों, पढ़ाई मत छोड़ना, लगातार पढ़ते ही रहना, क्योंकि सफलता का एक ही फॉर्मूला है। मैंने भी मेरी लाइफ में बहुत संघर्ष किया और एक ही चीज़ सीखी है कि जिन लोगों ने निरंतरता बनाए रखी है ना, वो कभी हारे नहीं हैं। तो बस एक ही चीज़ है कि लगातार बने रहिए, अच्छे बुरे टाइम ज़िंदगी में आते रहेंगे, लेकिन कोशिश कीजिए कि कुछ घंटे अपनी पढ़ाई को डेली दीजिएगा, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं आज के current affairs. वी के बंसल कौन थे? तो दोस्तों, अ, क्वेश्चन नहीं लेना था बट ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। राजस्थान की पर्सनैलिटी है। कोचिंग गुरु के नाम से पहचान रखने वाले बंसल बंसल क्लासेज के संस्थापक वी के बंसल का इकहत्तर साल की उम्र में कोरोना की वजह से निधन हो गया है। तो ये दोस्तों बंसल क्लासेज के संस्थापक थे कोटा में। जिन लोगों ने कोटा से तैयारी करी है उन्होंने नाम सुना भी होगा और हम सबने ही सुना है दोस्तों बंसल क्लासेस का। तो तो उसके मालिक थे, ऑनर थे। इकहत्तर साल की उम्र में, कोई बहुत ज़्यादा उम्र नहीं थी, इनका निधन हो गया है। देश विदेश में शिक्षा नगरी कोटा को पहचान दिलाने वा, वाले बंसल ने को करीब 35 वर्षों से इन्होंने कोचिंग क्षेत्र में योगदान दिया है। तो दोस्तों बहुत ही महान पर्सनालिटी थे। और भी इनके बारे में दो तीन चीज़ें लिखी हुई थी, कई तरह के इनको अवार्ड भी मिले हैं, प्लस इनकी कई मैगजीन्स, बड़ी बड़ी विदेशों की मैगजीन है, उनमें भी इनका नाम छपा है। पायोनियर बोलते हैं इनको, है ना, कोचिंग्स का पायोनियर बोला जाता है कोटा में। जो आज हम कोटा को कोचिंग हब के रूप में देखते हैं ना, वो इन्हीं के then मानी जा रही है, है ना। तो बहुत महान पर्सनैलिटी थी। तो पूछ सकते हैं आपको कि वीके बंसल कौन थे, तो याद रखिएगा। वैसे मैं नेगेटिव न्यूज़ लेना नहीं चाहती, लेकिन पर्सनैलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और ख़ासकर राजस्थान से है, तो क्वेश्चन हमारे बन ही जाएगा। दोस्तों ये बड़ी न्यूज़ बन सकती थी, बहुत दिन से न्यूज़ में चल रही है, तो मैंने इस तरह से क्वेश्चन ही बना दिया इसका कि बड़ी न्यूज़ में तो कोई और एडिटोरियल लूँगी, लेकिन ये क्वेश्चन मैंने बना दिया कि देश में किस हाई कोर्ट की बेंच ने देश में कोरोना की दूसरी लहर के लिए चुनाव आयोग को जिम्मेदार ठहराते हुए उसके खिलाफ हत्या का केस दर्ज करवाने का बयान दिया है। दोस्तों अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस, ट्वेंटी नाइन, उनतीस में चुनाव आयोग दिया गया है, है ना। चुनाव आयोग को अधिकार होता है चुनाव करवाने का। तो दोस्तों आप सबको पता है कि चुनावों में कोविड प्रोटोकॉल्स निर्धारित तो किए गए थे, बट सख्ती से कोई, जैसे कि अभी कितने कितने हजारों लोगों की मीटिंग और रैलियां हुई थी, तो उनको रोकने के लिए चुनाव आयोग ने कुछ सॉलिड कदम नहीं उठाए थे। तो जब से चुनाव हुए हैं तब से कई तरह के हाई कोर्ट्स के बयान आ रहे हैं कि चुनाव आयोग उसके लिए जिम्मेदार है कि कोरोना का जो विस्फोट हुआ है चुनाव आयोग चाहता तो उसे रोक सकता था, बट उन्होंने रोका नहीं। और कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं दोस्तों, बायस तो हुआ है चुनाव आयोग, गलती तो मानते हैं हम, लेकिन ये बयान किसका है? सबसे पहले तो चुनाव आयोग को हत्यारा बताया किसने? दोस्तों मद्रास हाई कोर्ट की बेंच के द्वारा यह बयान दिया गया था। इस बयान के खिलाफ दोस्तों चुनाव आयोग ने अपना वकील किया है और किया है और वो सुप्रीम कोर्ट में गए हैं। इसकी सुनवाई की गई है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। डी वाई चंद्रचूड़ जो अपने जस्टिस हैं उनके द्वारा इनकी सुनवाई की गई है। और दोस्तों इसके मामले में जो भी फैसला दिया जाएगा वो तो उन्होंने सुरक्षित रख लिया है, लेकिन चुनाव आयोग ने केस की सुनवाई करते हुए कहा कि करते समय सुप्रीम कोर्ट में जाकर चुनाव आयोग ने अपना पक्ष किस तरह से रखा कि अगर प्रधानमंत्री दूर दराज के गांव में जाकर रैली करवा रहे हैं तो आयोग तो भीड़ पे गोली नहीं चला सकता है ना। ऐसा करना आपदा प्रबंधन विभाग का, मतलब पुलिस का, कलेक्टर का, वहाँ के डिपार्टमेंट का काम है। ये जो डिजास्टर मैनेजमेंट होती है हमारा नहीं है। हालांकि ऐसी टिप्पणियों के बाद चुनाव आयोग ने मतगणना के बाद विजय जुलूस पर रोक लगा दी। दोस्तों मतगणना के समय तो विजय जुलूस पर रोक लगा दी गई है ना, बाद में तो प्रोटोकॉल जारी कर दिए गए कि किसी तरह का जुलूस नहीं निकाला जाएगा, रिजल्ट पे कोई जश्न नहीं मनाया जाएगा, लेकिन पहले गड़बड़ हुई थी। तो चुनाव आयोग ने अपनी सफाई दी है कि भाई हम तो ऐसी रैलियां नहीं निकलवा सकते, हमें तो गोली चलाने का अधिकार नहीं है। और ये भी बात सत्य है दोस्तों, चुनाव आयोग के पास में इतनी पावर नहीं है, वो सिर्फ सलाह दे सकता है। उस सलाह को मानना ना मानना तो सरकार पर डिपेंड करता है, उसकी सलाह बाध्यकारी नहीं होती है, है ना। लेकिन लिया तो मतलब बाध्यकारी की तरह ही जाता है, है ना, कदम भी उठाए जाते हैं अगर उनकी सलाह नहीं मानी जाती है, जुर्माने वगैरह लगा दिए जाते हैं। लेकिन ये बात भी सही है कि ये आपदा प्रबंधन विभाग का काम है। तो दो, दोस्तों जो डी वाई चंद्रचूड़ सर हैं, अपने जस्टिस हैं, उन्होंने तो इस तरह से बोला है कि भाई चुनाव आयोग भी अपनी जगह सही है, और जो इन्होंने बोला है कि आ, मतलब चुनाव आयोग ने बोला है कि आप अपने मतलब जो हाई कोर्ट में जस्टिस जज जो बैठते हैं उनको समझाइए कि गलत टिप्पणियां ना दें, क्योंकि मीडिया का प्रेशर फिर हम पे आ जाता है। तो इन्होंने बोला है जो चंद्रचूड़ सर हैं कि भाई जज जज भी जो होते हैं वो घर से सोच के नहीं आते हैं कि हमें क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, और परिस्थितियों में उनको बोलने से हम रोक भी नहीं सकते हैं, तो वो भी अपनी जगह सही है और चुनाव भी अपनी जगह सही है, चुनाव आयोग भी। तो मिली जुली टिप्पणी उन्होंने दी है। तो इंटरव्यू में क्वेश्चन बन जाते हैं दोस्तों ऐसे, है ना, और इसको लेके मेंस में भी क्वेश्चन बन जाते हैं कि जैसे चुनाव आयोग द्वारा, क्या आप चुनाव आयोग को जिम्मेदार मानते हैं कि उन्होंने इलेक्शन में प्रोटोकॉल्स का पालन नहीं करवाया या फिर निर्धारित प्रोटोकॉल डिसाइड नहीं किए, या फिर इससे रिलेटेड चुनाव आयोग के क्या कार्य हैं, कार्य समझाते हुए बताइए कि उनके कार्य कितने बाध्यकारी हैं, है ना। इस तरह से क्वेश्चन इनमें बन जाएंगे। और इंटरव्यू में तो दोस्तों इतनी बड़ी टिप्पणी हुई है और केस भी हो गया इस पर, तो इंटरव्यू में तो ऑब्वियस सी बात है ऐसे क्वेश्चन बनेंगे और हमसे पूछा भी जाएगा कि भाई दोनों में से आप किसका पक्ष लेते हो। तो हमें भी बिल्कुल आज के पेपर में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की पूरी लाइन आई है एक, वो लाइन भी इंटरव्यू वाले जो भी जिनका भी इंटरव्यू है, चाहे वो आर एस का हो या फिर अन्य किसी भी एग्जाम का इंटरव्यू, आर पी एस सी में बहुत सारे इंटरव्यू भी होने वाले हैं, तो वो लोग वो लाइन देख लेना, पत्रिका में आई है और भास्कर में भी आई होगी शायद, कि हमें वो ही संतुलित जवाब देना है जैसा कि चंद्रचूड़ सर ने दिया है कि सर चुनाव आयोग भी अपनी जगह सही है, लेकिन जस्टिस वो जज है जो हाई कोर्ट के, उन्हें भी ज़रूरी था ऐसा बोलना ज़रूरी है, क्योंकि उनकी जो एक एक टिप्पणी होती है वो कानून जैसा ही काम करती है, है ना। जो जज टिप्पणी देते हैं तो कानून जैसा ही काम करती है। और देखिए मतलब इसका प्रभाव हमें दिख ही रहा है कि उनकी टिप्पणी के बाद में जुलूस पर तो प्रतिबंध लगाया ही है, नहीं तो हो सकता है ये भी नहीं लगाया जाता, है ना। तो अपनी जगह दोनों ही सही हैं।
एक दोस्तों ब्लूमबर्ग एक संस्था है, तो ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार कोरोना से सबसे कोरोना में सबसे अधिक रहने लायक देश कौन सा है? तो दोस्तों पहला नंबर सिंगापुर ने पाया है और दूसरा नंबर न्यूजीलैंड ने पाया है। मात्र साठ लाख की जनसंख्या है दोस्तों सिंगापुर में। तो अपने तो छः पॉइंट छियासी करोड़ तो राजस्थान में ही है, है ना। तो अपन कहाँ और सिंगापुर कहाँ, बट फिर भी सिंगापुर ने बहुत ही शानदार काम किया है, सख्ती से सब कुछ अपनाया है। आने जाने वाली प्रत्येक चीज़ पे, है ना, लोगों के रहन सहन पे, प्रत्येक आने वाले प्रवासी मजदूरों पे हर तरह की मतलब रियल जांच हो रही है, हमारी तरह नहीं है नकली रिपोर्ट ले लेके चले जा रहे हैं, है ना। तो इस तरह से सिंगापुर में दोस्तों अभी कोई भी केस नहीं पाया जा रहा है। तो सबसे सुरक्षित शहर सिंगापुर है और न्यूजीलैंड दूसरे नंबर पे सबसे सुरक्षित शहर है। और रैंकिंग में देखें तो कुल पिछली बार दोस्तों पिछले साल न्यूजीलैंड सबसे सुरक्षित था, सिंगापुर शायद दूसरे नंबर पे था, पर पहले नंबर पे न्यूजीलैंड था, है ना। इस बार सिंगापुर हो गया पहले नंबर पे, तो ये चीज़ आप ध्यान रख लेना। और भारत कुल तिरपन देश इसमें शामिल थे दोस्तों, ये भी याद रखना है। और भारत, भारत की जो रैंकिंग है वो दस अंक लुढ़क कर तीसवें स्थान पे आ गई है भारत की रैंकिंग। शायद पिछली बार अपन बीसवें स्थान पे होंगे, इस बार अपन लुढ़क कर तीसवें स्थान पे आ गए हैं, तो भारत की दस रैंक गिरी है इस क्षेत्र में। और अगर सबसे कम देखें, सबसे बुरे स्थान किसके हैं, तो पोलैंड और ब्राज़ील का सबसे बावनवें पे पोलैंड और तिरपनवें पे ब्राज़ील। मतलब दोस्तों ये पूरी दुनिया के देशों का नहीं है, मात्र तिरपन देशों का ही है। उन तिरपन देशों में बात की जा रही है, तो इन देशों में ये, ये देश रहे हैं। हीलिंग इंडिया नाउ क्या है? तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म का नाम बड़ा चर्चा में है, तो ये आप देख लीजिएगा कि यह एक प्लेटफॉर्म है जहां पर मेडिकल फील्ड के जानकारों और अस्पतालों को एक जगह लाया जाएगा। दोस्तों ये एक प्लेटफॉर्म होगा, मतलब ऐप जैसा कुछ होगा और मतलब सरकार का एक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा जिसमें जो मेडिकोज वाले मेडिकोज डिपार्टमेंट में जितने भी लोग काम कर रहे हैं अस्पताल में, डॉक्टर कर्मचारी, उनको एक जगह उनकी लिस्ट बना दी जाएगी। इस प्लेटफॉर्म में मेडिकल प्रोफेशनल्स की लिस्ट के साथ में अस्पताल और हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स की संपूर्ण जानकारी होगी, है ना। और कोरोना संक्रमण के दूसरे दौर में ऑक्सीजन सिलेंडर, आईसीयू बिस्तरों और दवाओं की कमी के कारण भविष्य में होने वाली उनकी कमी को देखते हुए यह कदम उठाया गया है। मतलब एक जगह सब कुछ हमें मेडिकल से संबंधित सब कुछ एक जगह एक प्लेटफॉर्म पे दिखा दिया जाएगा ताकि हम आसानी से जानकारी ले सकें। मेडिकल के अंतिम वर्ष में के छात्र छात्राओं को भी इसमें मदद लेने की अनुमति दे दी गई है कि भाई अगर ज़रूरत पड़ी तो जो मेडिकल क्षेत्र में M B A, M B A नहीं, एम बी बी एस जो कर रहे हैं, वो जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट है ना दोस्तों, उनसे भी सरकार ने मदद मांगी है कि आप भी आओ और प्लस नर्सिंग का और ये सब काम करो, क्योंकि हमें पता है पैरामेडिकल स्टाफ की कितनी कमी हो गई है अभी हमारे यहाँ पे, तो ये सरकार ने उनसे भी हेल्प मांगी है, तो उनको भी इस प्लेटफॉर्म में शामिल किया जाएगा। तो हीलिंग इंडिया नाउ क्या है, एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे मेडिकल विभाग प्रोफेशनल्स की लिस्ट होगी, अस्पतालों की लिस्ट होगी, हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स की सारी जानकारी वहाँ पे होगी। और दो तीन दिन पहले दोस्तों इनका निधन हुआ था। जनरल सोली सोराबजी कौन है, तो पद्म भूषण से सम्मानित हैं और अठारह सौ नवासी और नब्बे।
और 1998 से 2004 तक देश के अटॉर्नी जनरल रहे थे दोस्तों। तो, तो सोराबजी का अभी 91 ईयर्स के थे शायद, ये कोरोना की वजह से निधन हो गया है। तो कई बार पूछ लिया जाता है कोई फेमस पर्सनालिटी का निधन हो जाए तो, तो वैसे तो इस बार तो बहुत सारे हो रहे हैं, फिर भी अपने जो अटॉर्नी जनरल रहे हैं तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं जनरल सोली सोराबजी। तो दोस्तों हाँ, कल का जो न्यूज़ डिस्कशन था मैंने उनको बता मैंने आप लोगों को जो चुनाव जो परिणाम है वो दिखाए थे। तो उसमें मैंने कहा था कि दीदी हार गई है नंदीग्राम से, और मैंने कहा था कि दीदी ने शायद एक और जगह से चुनाव लड़ा था और वो दोनों ही जगह से हार गई हैं, लेकिन सॉरी आप लोगों ने करेक्ट करवा दिया, thank you very much उसके लिए कि उन्होंने दो जगह से नहीं एक ही जगह से चुनाव लड़ा था। अब दोस्तों कई बार क्या होता है कि मतलब सुनने में ही गड़बड़ी हो जाती है। मैं ऐसे न्यूज़ चैनल्स वगैरह देख रही थी तो उस पर जो पहले उन्होंने मतलब जो उनकी पुश्तैनी सीट थी जिन पे वो लड़ती आई थी ना, उस सीट पे लड़ने वाली थी, लेकिन उस सीट से पर्चा वापस लेके उन्होंने नंदीग्राम से लड़ा था। तो मतलब मेरे दिमाग में और डिस्कशन किया था हमने, तो उसमें भी हमने यही सोच लिया कि दो दो सीटों से चुनाव लड़ा था और दोनों से हार गई हैं, लेकिन सॉरी गलती से गलती से क्या मतलब मेरे अप्रोच में ही गलत आ गया था। उन्होंने एक ही सीट से चुनाव लड़ा था नंदीग्राम से ही, और जिसमें वो हार गई हैं। तो उस गलती के लिए सॉरी, और अगर फिर भी न्यूज़ में कोई गलती हो जाती है तो प्लीज़ आप लोग सही करवा दीजिएगा कभी कभार, क्योंकि मैं भी भगवान नहीं हूँ, गलत सही हो सकता है। तो अगर कुछ गलती लगे तो बता दीजिएगा, और कुछ सजेशन देना हो दोस्तों तो वो भी स्वीकार है कि आप जो भी सजेशन दोगे उनके अकॉर्डिंग मैं और भी ज़्यादा सुझाव मतलब सुधार करने की कोशिश करूँगी लेक्चर में। तो वीडियो देखने के लिए thank you very much.